नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel learn computer with RCS में। अपने इस चैनल में मैं आपके लिए लेकर आता हूं कंप्यूटर फंडामेंटल और Python program से रिलेटेड ढेर सारे वीडियोस। तो अगर आप चैनल पर अभी नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे हम पाइथन कोड की मदद से एक digital clock बना सकते हैं। उस digital clock को बनाने के लिए जितने भी इंस्ट्रक्शंस हम लिखेंगे उन इंस्ट्रक्शंस को लाइन बाय लाइन मैं आपको कंप्लीट समझाऊंगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप Python प्रोग्रामिंग की फंडामेंटल जानकारी लेना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर दी गई प्लेलिस्ट में जाकर के आप वीडियोस को देख सकते हैं। वहाँ पर मैंने कई सारे वीडियोस पाइथन के फंडामेंटल से रिलेटेड अपलोड किए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। Let's start.
इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम पाइथन कोड की मदद से एक digital clock डिज़ाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ओपन कर लेता हूँ एक Python IDE Visual Studio Code. इसमें मैं एक नई फाइल यहाँ से चूज कर लेता हूँ और इस फाइल को सेव कर देता हूँ डेस्कटॉप पे। ठीक है, digital clock.py नाम से। ओके, तो सबसे पहला काम मेरा है कि मुझे एक लाइब्रेरी इसमें इंपोर्ट करनी है। उस लाइब्रेरी का नाम है tkinter। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा from tkinter import asterisk. That means इसका मतलब है कि वो tkinter library के अंदर जितनी भी क्लासेस होंगी वो सारी क्लासेस मेरे इस प्रोग्राम में इंपोर्ट हो जाएंगी। इसके बाद मुझे एक मॉड्यूल इंपोर्ट करना है, टाइम मॉड्यूल। तो मैं लिखूँगा import time as t, इसको मैं एक एलाइस नेम प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, शॉर्टकट नेम। ओके, सबसे फर्स्ट मुझे एक विंडो क्रिएट करनी है जिस विंडो में वो मेरी क्लॉक जो है डिस्प्ले होगी। तो उसके लिए मैं एक ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, एक वेरिएबल डिफाइन कर रहा हूँ dc is equal to t के मेथड का यूज़ करूँगा for creating a window. Okay, और इसके बाद टाइटल फंक्शन की मदद से I will give और टाइटल टू this window. तो उसके लिए मैं लिखूँगा यहाँ पर dc dot title और इसको टाइटल प्रोवाइड कर देता हूँ RCS digital clock. Okay, then title देने के बाद जो नेक्स्ट वर्क है इसकी मैं ज्योमेट्री सेट कर देता हूँ। That means उसका हाइट और विड्थ कितनी होगी उस विंडो की। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा dc dot geometry और इसके साइज़ में अभी दे देता हूँ इसको 500 into 100। Okay, ये इसकी विड्थ और हाइट है। ओके, then इस विंडो को मैं आपको शो करके दिखाता हूँ कि ये बनी नहीं बनी मेरी विंडो। तो उसके लिए मैं इसको यहाँ पर फंक्शन कॉल कर दूँगा एक mainloop. Okay, ये mainloop फंक्शन मदद करेगा इस विंडो को एग्जीक्यूट करने में। ठीक है, तो इसको सेव कर लेते हैं एंड then run it. तो आप देख रहे हैं यहाँ पर एक विंडो आपकी क्या होगी, क्रिएट हो गई है। ठीक है, अब इस विंडो के अंदर मुझे एक लेबल क्रिएट करना है, जिस लेबल पर मैं अपने जो क्लॉक है, digital clock है, उस क्लॉक के जो डिजिट्स है वो शो होंगी आपको। ठीक है, और यहाँ पर मैं डेट भी आपको शो करूँगा। ठीक है, दोनों चीज़ें आपका जो digital clock बना रहे हैं इसमें हम जो आज की डेट है, करंट डेट, वो भी शो होगी और साथ में आपका क्लॉक भी शो होगी। ओके, तो सबसे पहले मैं क्रिएट कर लेता हूँ एक लेबल। ठीक, तो लेबल के लिए मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ यहाँ पर l equal to label, और इसके अंदर टेक्स्ट प्रोवाइड कर देता हूँ, टेक्स्ट इक्वल टू welcome. फिलहाल मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि लेबल कैसे क्रिएट करते हैं, और उसके बाद मैं इसको पैक कर दूँगा l dot pack. Okay, pack function, ये पैक फंक्शन मदद करता है उस लेबल को विंडो में शो करने में। अगर मैं पैक फंक्शन यहाँ पर यूज़ नहीं करूँगा तो वो जो लेबल है वो आपके विंडो में शो नहीं होगा। ठीक है, इसको सेव करके रन करिए दोबारा से। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपका एक लेबल क्रिएट हो गया है जिसमें हमने टेक्स्ट दे दिया था welcome. तो एक्चुअली हमने इस लेबल में welcome यहाँ पर नहीं देना है, बल्कि यहाँ पर क्या देना है हमें देना है जो डिजिट्स हमें उस क्लॉक में शो होंगी, डिजिट्स को यहाँ पर शो करना है आपने। ठीक है, तो उसके लिए इसमें थोड़ा सा चेंजेस करते हैं इस लेबल में। इस लेबल में मैं चेंजेस करता हूँ। इस लेबल को मुझे कहाँ शो करना है, आपका DC object के अंदर, that means window के अंदर, कॉमा फॉन्ट में थोड़ा सा इसका साइज, जो उसके अंदर जो भी डिजिट्स लिखेंगे उनका फॉन्ट सेट कर लेता हूँ। तो फॉन्ट इक्वल टू यहाँ पर मैं दे देता हूँ फॉन्ट का जो टाइप है वो अभी फ़िलहाल मैं कर देता हूँ एरियल। ओके, then उसका साइज़ मैं कर देता हूँ 25, उसे मैं थोड़ा बोल्ड फॉर्मेट में दे दूँगा। ठीक है, तो बोल्ड फॉर्मेट में देखिए तो उसके लिए यहाँ पर लिख दूँगा bold. Okay, and then font मेरा क्लियर हो गया है। अब मैं लेबल का जो बैकग्राउंड कलर है उसको सेट कर देता हूँ। उसके लिए आपको BG is equal to background colour में यहाँ पर सेट करना पड़ेगा ब्लैक।
Okay, and comma, इसका फोरग्राउंड कलर मैं चेक बना देता हूँ अभी red. Okay, and then save it and check it is working और नॉट। तो आप देखें जो भी मेरा फॉन्ट है वो रेड कलर में आ रहा है और बैकग्राउंड जो है लेबल का क्या हो गया आपका ब्लैक हो गया है। ठीक है, इस तरह से आपने एक लेबल बना दिया है। अब इसमें आपको क्या लिखना है, डिजिट्स शो करनी है। ठीक है, तो अभी हमने देखा कि लेबल के अंदर ये टेक्स्ट हमें दिखा रहा है, लेकिन अब हमने इस टेक्स्ट की जगह पर हमें वहाँ टाइम को और डेट को शो करना है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं एक वेरिएबल लेता हूँ डी नाम से, ठीक है, जो डेट और टाइम को रिप्रेजेंट करेगा, dt भी मैं ले सकता हूँ। ठीक है, और मैं फंक्शन कॉल करूँगा t.strftime function, और इसके अंदर मैं पास कर दूँगा डेट, मंथ और ईयर को रिप्रेजेंट करने के लिए आर्ग्यूमेंट्स। ओके, तो मुझे यहाँ पर लिखना है %d for date, फिर hyphen %m for month, hyphen %y for year, okay, comma %h for hours, percent colon %m for minutes, colon %s for seconds and %p for AM और PM। Okay, तो अब ये क्या होगा कि जो ये d variable है इसके अंदर आपका जो टाइम है, डेट और टाइम, वो स्टोर हो गया है। ठीक है, उसको आपको डिस्प्ले करना, welcome की जगह पर आप पास कर देंगे d, और इसे कंट्रोल एस करके मैं रन करके आपको दिखाता हूँ। तो आप देख रहे हैं वहाँ पर आपका डेट और टाइम यहाँ पर शो हो गया है। ठीक है, लेकिन अब आपको करना क्या है कि जो digital clock होती है ये क्लॉक हर सेकंड में क्या होनी चाहिए, अपडेट होनी चाहिए। तो ठीक है, आपको इसको अपडेट करना है। तो इस प्रोसेस को करने के लिए मैं एक रिकर्सिव फंक्शन यहाँ क्रिएट कर लेता हूँ। ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्रिएट कर रहा हूँ इस लाइन के ऊपर def time नाम से एक फंक्शन बना दे रहा हूँ। ठीक है, ये फंक्शन रिकर्सिव फंक्शन होगा खुद में। ठीक है, अब वो कैसे बनेगा मैं आपको दिखाता हूँ अभी। और इस लाइन को मैं इस फंक्शन के अंदर स्टोर कर दूंगा, और इसके बाद यहाँ से इस टेक्स्ट को मैं हटा करके आप यहाँ पर लिख देंगे l.configure, ठीक है, और इसके अंदर टेक्स्ट इक्वल टू d आप पास कर देंगे। ओके, then अब आपको क्या करना है कि हर सेकंड के बाद इसको अपडेट करना है। तो उसके लिए आप आफ्टर फंक्शन का यूज़ करेंगे, l.after, और यहाँ पास कर देंगे 1000 कॉमा यहाँ पर कॉल कर देंगे इस फंक्शन को, ठीक है। तो इस तरह से ये रिकर्सिव फंक्शन आपका काम कर रहा है। एंड then उसके बाद आपको इस फंक्शन को क्या कर देना है, कॉल कर देना है यहाँ, ठीक। तो एक तरह से आपका प्रोग्राम अब कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो इसको मैं सेव कर लेता हूँ और रन करा के आपको दिखाता हूँ। तो आप देख रहे हैं आपका एक क्लॉक पूरी तरह बन गया है। थोड़ा सा इसका डिज़ाइन में अब थोड़ा चेंज करना है हमने, ठीक है। तो थोड़ा साइज़ वगैरह इसका फिट कर लेते हैं, ठीक। तो सबसे इम्पॉर्टेंट तो है कि पहले आते हैं विंडो पे। तो ये विंडो को हम ये जैसे रिसाइज़ हो जा रही है, ठीक है, हम चाह रहे हैं कि ये फिक्स रहे, तो उसके लिए हम यहाँ पर इस विंडो को रिसाइजेबल फंक्शन के अंदर, रिसाइजेबल के अंदर जो दोनों वैल्यूज़ क्या कर देंगे, 0, 0 पास कर देंगे, फॉल्स वैल्यू पास कर देंगे, जिसके कारण रिसाइज नहीं हो पाएगी, ठीक है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हम करने जा रहे हैं वो है फॉन्ट, क्योंकि जो digital clock का जो फॉन्ट होता है वो होता है आपका DS digital नाम से। आप इस फॉन्ट को इंटरनेट से डाउनलोड कर लीजिए। तो मैं यहाँ पर चेंज कर देता हूँ, इसका नाम है DS digital, ठीक है। तो ये उसी तरह का digital clock की तरह लुक आएगा, ठीक। इसका फॉन्ट साइज़ मैं कर देता हूँ 45, ठीक है। और दो तीन चीज़ें चेंज करनी है। एक और इसका साइज़ मैं कर देता हूँ, यहाँ पर इसका साइज़ मैं रख देता हूँ 510 to 70, और साथ में इसका जो बैकग्राउंड कलर है लेबल का, सॉरी विंडो का, उसको भी मैं चेंज कर देता हूँ। तो dc.configure, यहाँ पर bg equal to, इसको मैं ब्लैक ही रख लेता हूँ उसे भी, ठीक है। तो अब इस तरह से ये कंप्लीट हो गया है। अब एक बार और इसको सेव करके रन करिए, तो आप देख रहे हैं आपकी एक परफेक्ट digital clock यहाँ बन गई है, ठीक। अब आप चाह रहे हैं कि जो ये विंडो का बैकग्राउंड है और ये आउटर बॉडी दिख रही है इसकी, इसको भी आप रिमूव करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, एक और स्टेटमेंट आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। यहाँ पर एक फंक्शन यूज़ कर लीजिए, dc.override redirect, और इसके अंदर पास कर दीजिए अभी ट्रू वैल्यू, ठीक है। इसको हम ट्रू रखना चाह रहे हैं कि ताकि वो आउटर उसका बाहर का एरिया जो है उसका वो दिखे ना हमें, ठीक है। और इसको सेव करके आप रन करिए, तो आप देखेंगे एक परफेक्ट आपकी एक digital clock यहाँ तैयार हो गई है, जिसमें डेट भी आ रहा है और साथ में टाइम भी आ रहा है। तो इस तरह से आपने क्रिएट करी एक digital clock.
कैसा लगा आपको ये वीडियो? आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया है तो जल्दी से नीचे दिए गए लाइक बटन को प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.